चिराग ने ही कर दिया BJP में अंधेरा।
जो गठबंधन है एनडीए के साथ में हमारा, वो केवल बिहार तक ही सीमित है। यानी कि एक तरफ वो ये कह रहे हैं कि बिहार तक ही हम BJP के साथ बंधे हुए हैं, लेकिन अन्य राज्यों में नहीं बंधे हुए हैं। अन्य राज्यों में हम अपने अनुसार पार्टी के उम्मीदवारों को उतार सकते हैं। हम अन्य राज्यों में
योगी से होगा चिराग का मुकाबला।
क्योंकि Chirag Paswan एनडीए का हिस्सा है और योगी आदित्यनाथ के खिलाफ अगर वो अपने प्रत्याशी उतारते हैं तो इससे कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को नुकसान होगा।
उपचुनाव में होगा दलितों का दबदबा।
तो आप देखेंगे 20 से 22 परसेंट जो दलित वोट बैंक है कहीं ना कहीं साधने का प्रयास तो किया जा रहा है, लेकिन जो 14 से 15 परसेंट वोट बैंक है मुस्लिम का, वो भी अपनी तरफ खींचने के लिए।
नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news. लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री Chirag Paswan, क्या आप झारखंड के बाद उत्तर प्रदेश में भी भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बढ़ाने वाले हैं? क्या Chirag Paswan जहां गठबंधन भारतीय जनता पार्टी संग उनका है, लेकिन इसी गठबंधन के विपरीत जाकर चुनावी मैदान में उतरती हुई Chirag Paswan की पार्टी नजर आ रही है। झारखंड के विधानसभा चुनाव को लेकर Chirag Paswan जहां ऐलान कर देते हैं कि वो एनडीए से अलग हटकर चुनाव लड़ेंगे, तो वहीं उत्तर प्रदेश में भी 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं। 10 विधानसभा सीटों के उपचुनावों को लेकर Chirag Paswan ने अब उत्तर प्रदेश पहुंचकर यह ऐलान कर दिया है कि भारतीय जनता पार्टी संग नहीं बल्कि भारतीय जनता पार्टी से अलग हटकर उपचुनावों में किस्मत आजमाते हुए नजर आएंगे। इस आधार पर कौशाम्बी में भी वो एक रैली करते हुए नजर आए थे, जनसभा को संबोधित करते हुए दिखाई दिए थे या कहीं एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए नजर आए थे। उस दौरान कई बड़े बयान भी दिए। ये भी बयान देते हुए नजर आए कि 2027 के विधानसभा चुनाव में एनडीए के साथ मिलकर लड़ेंगे, यानी कि एनडीए के तहत चुनाव लड़ेंगे उत्तर प्रदेश में, लेकिन इस बार भारतीय जनता पार्टी को ही चुनौतियां देने के लिए तैयार हो गए हैं। क्या ये चुनौतियां ये दर्शाता है कि एनडीए के साथ जो गठबंधन है Chirag Paswan की पार्टी का, क्या ये लंबा नहीं चलने वाला है? क्या ये बयान और उनके फैसले बिल्कुल विपरीत नजर आते हैं? और यही बयान और यही फैसले क्या उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को हार की कगार पर पहुंचाते हुए नजर आएंगे? इससे जुड़े हुए कई और तमाम सवाल बनते हैं और न्यूज रूम में हम मौजूद हैं, मेरे साथ मौजूद हैं सिराज। सिराज से जानने की कोशिश करेंगे। सिराज, क्या लगता है Chirag Paswan जहां अभी जाति के मुद्दे पर बिहार में कहीं ना कहीं सुर्खियों में देखे गए थे, आरक्षण के मुद्दे पर सुर्खियों में देखे गए थे, लेकिन अब उपचुनावों में भी अब उत्तर प्रदेश पहुंच जाते हैं, अलग भारतीय जनता पार्टी से लड़ेंगे। क्या योगी सरकार की मुश्किलें Chirag Paswan बढ़ाने वाले हैं?
हाँ जी देखिए, ये जाहिर सी बात है, ये यूपी की राजनीति में सवाल ज़रूर उठ रहा है कि आखिर जो है एनडीए गठबंधन के तहत भी Chirag Paswan जो है कहीं ना कहीं अब अलग रुख अपना रहे हैं। लेकिन देखिए, मुझे लगता है कि जो गठबंधन हुआ था एनडीए का, वो लोकसभा चुनाव के तर्ज पर हुआ था, ना कि विधानसभा चुनाव पर। और जाहिर सी बात है, हर पार्टी चाहती है कि उसकी पार्टी का विस्तार हो, उसकी पार्टी आगे बढ़े, और इसी को देखते हुए Chirag Paswan ने ये बड़ा कदम उठाया है। जाहिर सी बात है, सवालों के घेरे में इसलिए है क्योंकि Chirag Paswan एनडीए का हिस्सा है और योगी आदित्यनाथ के खिलाफ अगर वो अपने प्रत्याशी उतारते हैं तो इससे कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को नुकसान होगा, इसके कयास लगाए जा रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है नुकसान योगी आदित्यनाथ को नहीं होगा बल्कि समाजवादी पार्टी को होगा, क्योंकि देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से समाजवादी पार्टी ने लोकसभा चुनाव में प्रदर्शन किया, कहीं ना कहीं जो दलित वोट बैंक था वो उनके साथ था और इसी वजह से समाजवादी पार्टी बेहतर आ, कह सकते हैं प्रदर्शन कर पाई। लेकिन जिस तरीके से चंद्रशेखर आज़ाद, मायावती या फिर Chirag Paswan जैसे जो दलितों के हिमायती करने का दावा करते हैं और ये पार्टियां अगर चुनावी रण में उतरती हैं तो जाहिर सी बात है इससे सीधे तौर पर akhileshyadav को नुकसान हो, हो सकता है, क्योंकि देखिए दलित वोट बैंक वैसे भी भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ ही नजर आया था लोकसभा चुनाव के दौरान और इस बार के चुनाव में भी ऐसा ही अनुमान लगाया जा रहा है।
देखिए, एक दलित चेहरा तो अवधेश प्रसाद भी हैं और दलित चेहरे के रूप में बात करें तो उस लोकसभा सीट पर जीत दर्ज करते हैं जहां भारतीय जनता पार्टी हमेशा से दावा करती है कि ये सीट उनके हाथ से नहीं जा सकती है, फैजाबाद लोकसभा सीट। तो समाजवादी पार्टी को तो फायदा हुआ है जैसे कि आपने कहा है, तो अब क्या चाहे Chirag Paswan आ जाएं, चाहे मायावती आ जाएं, चाहे चंद्रशेखर आजाद आ जाएं, तो क्या समाजवादी पार्टी के हाथों से मिल्कीपुर विधानसभा सीट खिसकती हुई नजर आएगी? क्योंकि अवधेश प्रसाद के बेटे के चुनाव लड़ने की चर्चाएं हो रही हैं।
जी देखिए, ये आने वाले वक्त में ही हम जान सकेंगे, लेकिन जिस तरीके से तमाम पार्टियों का रुख रहा है, चाहे वो हम चंद्रशेखर आज़ाद की बात करें या फिर मायावती की बात करें, Chirag Paswan भी चुनावी मैदान में है, तो ये वो पार्टियां हैं जिनका पूरी तरीके से अपनी पार्टी पर कंट्रोल है। और मायावती, देखिए मायावती का आदेश कोई बीएसपी में टाल नहीं सकता, Chirag Paswan खुद अपनी पार्टी के मालिक हैं, वहीं चंद्रशेखर आज़ाद आज़ाद समाज पार्टी के मुखिया हैं। तो ऐसे में ये कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि ये अपनी पार्टी के मालिक हैं और यही खुद में एक पार्टी है। लेकिन अवधेश प्रसाद समाजवादी पार्टी नहीं है, समाजवादी पार्टी का वो एक हिस्सा है और जाहिर सी बात है उनके भी कई फैसले या उनके भी कई निर्णयों को akhileshyadav खारिज कर सकते हैं। और देखिए, भले ही अभी फैजाबाद लोकसभा सीट पर भारतीय भारतीय जनता पार्टी की हार हुई है, लेकिन मुझे लगता है कि योगी फैक्टर विधानसभा चुनाव में जरूर चलेगा। और मिल्कीपुर देखिए चर्चित सीट है और वहां से कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी और BJP के बीच कड़ा मुकाबला इसलिए भी देखने को मिल सकता है क्योंकि अवधेश प्रसाद का वहां पर अच्छा खासा वोट बैंक है। लेकिन जिस तरीके से Chirag Paswan ने यह फैसला किया है, मुझे लगता है कि पूरे यूपी जो 10 सीटें हैं जहां पर विधानसभा चुनाव होने, इससे पूरा जो दलित वोट बैंक है उसमें कहीं ना कहीं बंटवारा होता हुआ नजर आएगा और सीधे तौर पर इसका नुकसान मुझे लगता है कि समाजवादी पार्टी को मिलेगा, ना कि भारतीय जनता पार्टी को।
देखिए, योगी मॉडल की बात की जाए तो बुलडोजर वाली राजनीति की और एनकाउंटर वाली राजनीति की चर्चाएं हमेशा से न सिर्फ उत्तर प्रदेश में होती हैं बल्कि अन्य राज्यों में भी देखने को मिलती हैं। लेकिन अगर हम बात कर रहे हैं Chirag Paswan की और Chirag Paswan के जरिए दलित वोट बैंक की, दलित वोट बैंक के आधार पर जाटव जो बिरादरी है, इसके बाद एक पासी बिरादरी आती है, ये दलित वोट बैंक के अंदर ही है और इसके आधार पर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में कम से कम 100 सीटों पर इनका दबदबा देखने को मिलता है और इसी आधार पर कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी खुद एक पासी समाज से एक उम्मीदवार मिल्कीपुर विधानसभा सीट पर उतारने वाली है और समाजवादी पार्टी ने भी एक दलित चेहरे को ही मिल्कीपुर विधानसभा सीट पर उतारा है। Chirag Paswan खुद पासवान समाज से आते हैं, यानी कि पासी समाज से आते हैं, तो वो भी चुनावी मैदान में उतरते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन फर्क क्या पड़ता हुआ नजर आएगा? राहुल मेरे साथ मौजूद हैं। राहुल, जिस तरीके से ये कहा जा रहा था कि लोकसभा चुनाव में जो भारतीय जनता पार्टी जिन सीटों को हारी है वो कहीं ना कहीं वो पासी सीटें ही कही जाती हैं और उसके बावजूद भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीती है और उत्तर प्रदेश में जितनी सीटें जीती हैं इसमें से 8 सांसद कहीं ना कहीं पासी बिरादरी से आते हैं। तो Chirag Paswan के आने के बाद वोट बैंक खिसकता हुआ नजर आएगा भारतीय जनता पार्टी का लोकसभा चुनाव के बाद इन उपचुनावों में, या फिर फर्क नहीं पड़ने वाला है?
देखिए, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है कि Chirag Paswan अगर बिहार से निकलकर उत्तर प्रदेश की तरफ आ रहे हैं, उत्तर प्रदेश से निकलकर आने वाले कई और राज्यों में जा रहे हैं, यानी कि अगर कहा जाए तो चिराग Chirag Paswan जो है वो अपनी पार्टी को नेशनल पार्टी बनाने की सोच रहे हैं। हालांकि उनका एक जो बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि जो गठबंधन है एनडीए के साथ में हमारा, वो केवल बिहार तक ही सीमित है। यानी कि एक तरफ वो ये कह रहे हैं कि बिहार तक ही हम BJP के साथ बंधे हुए हैं, लेकिन अन्य राज्यों में नहीं बंधे हुए हैं। अन्य राज्यों में हम अपने अनुसार पार्टी के उम्मीदवारों को उतार सकते हैं, हम अन्य राज्यों में अपने अनुसार जो है मैनिफेस्टो जारी कर सकते हैं। और ये देखिए, सबसे बड़ी बात यह कि अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर पहले से दो बड़े दलित चेहरे मौजूद हैं, जिनमें सबसे बड़ा और पुराना चेहरा बसपा सुप्रीमो मायावती का है और दूसरा बड़ा चेहरा अगर मैं कहूं तो चंद्रशेखर आज़ाद रावण का है। लेकिन ऐसे में अगर Chirag Paswan उतर रहे हैं, वो भी 10 सीटों पर, तो चुनाव जो Chirag Paswan किसका खेल बिगाड़ते नजर आएंगे। देखिए, हालांकि अगर बात करें तो दलितों में एक बड़ा चेहरा Chirag Paswan का माना जाता है और ऐसे तमाम मुद्दे हैं जिनको अभी तक वो लगातार उठाते रहे, चाहे बिहार में नवादा की घटना हो या बंगाल में जो बिहार के छात्रों के साथ जो हुआ वो वाली घटना हो, या बिहार में हमने देखा पासवान समाज पर जो लाठी चार्ज हुआ है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये देखा।
देखिए, लाठी चार्ज हुआ है या नवादा की घटना है या पश्चिम बंगाल में दो युवकों के साथ मारपीट का मामला है, सिर्फ नीतीश कुमार से मुलाकात करते हुए नजर आते हैं, मुलाकात के बाद आश्वासन देते हैं, लेकिन कोई भी हल अभी तक निकलता हुआ नजर नहीं आया। तो Chirag Paswan क्या अपने ही समाज में फंस नहीं रहे हैं?
देखिए, ये सबसे बड़ी बात है कि Chirag Paswan जो मुद्दों को उठा रहे हैं वो इस बात को भली भांति समझते हैं कि वो जिस समाज से आते हैं उस समाज में उनका दायित्व और प्रभुत्व लगातार बढ़ रहा है। अगर बिहार में जो लाठीचार्ज पासवान समाज पर हुआ, उस पर देखिए पशुपति पारस ने भी प्रतिक्रिया दी थी, तो कहीं ना कहीं वोट बैंक बहुत ज़्यादा मायने रखता है। और सबसे बड़ी बात है कि जो केंद्र सरकार बहुत सारी, मैं अगर कहूँ तो जो वो बिल लेकर आई है या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो फैसला आया है, वो कहीं ना कहीं बिहार की राजनीति के साथ साथ अन्य राजनीति पर भी प्रभाव डालता नजर आ रहा है, क्योंकि वक्फ बोर्ड में संशोधन का मुद्दा हो गया, जिसके बाद हमने देखा कि नीतीश कुमार को ऐलान करना पड़ा कि जो मदरस, जो ज़मीनें हैं वहाँ पर मदरसे बनाया जाएगा। और दूसरी सबसे बड़ी बात हम देखते हैं लेटरल भर्ती का जो मामला है उस पर Chirag Paswan की प्रतिक्रिया सामने आई। और जो ये क्रीमी लेयर का पूरा मामला हमने देखा कि जो फैसला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो आया हुआ था उस पर मायावती ने अपनी प्रतिक्रिया दी, चंद्रशेखर आज़ाद रावण का इस पर बयान आया। इसके अलावा हम देखते हैं कि Chirag Paswan का इस पर बयान आया। देखिए, कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि दलितों का एक बड़ा चेहरा बनने की कोशिश Chirag Paswan कर रहे हैं, क्या वो कामयाब हो पाएंगे, ये एक बहुत बड़ी बात है। लेकिन उत्तर प्रदेश का जो ये 10 सीट पर उपचुनाव है, हालांकि हम ये देख रहे हैं कि इस उपचुनाव की जो तारीख है उसको लगातार आगे बढ़ाया जा रहा है, इस वजह से और बढ़ाया जा रहा है क्योंकि BJP इसके लिए अभी तैयार नहीं है, क्योंकि लोकसभा चुनावों के दौरान हमने देखा जो नतीजे खास तौर पर उत्तर प्रदेश में आए वो BJP के पक्ष में नहीं थे। जो उम्मीदें उन्हें थी कि कम से कम 75 से 78 सीटें तो निकाल लिया जाए, लेकिन वो होता नजर नहीं आया। लेकिन 32-33 सीटों पर सिमटना ये बताता है कि वहाँ का जो जातिगत मुद्दा है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा हावी होता नजर आया। और akhileshyadav ने जातिगत जो कार्ड खेला, कई सीटों पर खेल उन्होंने बिगाड़ा है भारतीय जनता पार्टी का। लेकिन देखिए, मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर Chirag Paswan उत्तर प्रदेश के उपचुनाव में उतरते हैं तो शायद कहीं ना कहीं इसका नुकसान भारतीय जनता पार्टी को नहीं होगा, इसका नुकसान चंद्रशेखर आज़ाद रावण को होगा, क्योंकि वोट बटेगा तो चिराग के पास आएगा, मायावती को इसका नुकसान होता नजर आएगा। और कहीं ना कहीं ये वोट बैंक अगर बढ़ता है, जिस तरीके से असदुद्दीन ओवैसी का मेरा लास्ट बयान ये रहेगा कि असदुद्दीन ओवैसी का हमने ये देखा कि वो जहां जहां अपने उम्मीदवारों को उतारते हैं वो वोट काटते ही काटते हैं, और इसका जो नुकसान है वो उन पार्टियों को रहता है जो और पार्टी जो है अल्पसंख्यक समुदाय के साथ जुड़कर वो वोट बटोरने की कोशिश करती है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि वोट अगर काटते हैं Chirag Paswan उसमें कामयाब होते हैं तो इसका नुकसान चंद्रशेखर आजाद रावण और मायावती को सबसे ज्यादा होता नजर आएगा। जी।
देखिए, बिल्कुल नुकसान की बात की गई है और नुकसान के आधार पर देखा जाए तो Chirag Paswan को लेकर कहा जा रहा है कि वो मुश्किलें समाजवादी पार्टी या फिर भारतीय जनता पार्टी की नहीं बढ़ाएंगे, बल्कि मुश्किलें यहाँ पर बहुजन समाज पार्टी की और आज़ाद समाज पार्टी की भी बढ़ सकती हैं। बड़ा सवाल यहाँ पर एक और रह जाता है कि क्या ये तीनों ही दल अगर गठबंधन कर लेते हैं तो क्या कामयाब होते हुए नजर आएंगे? क्या जो 10 विधानसभा सीटों के उपचुनाव पर समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी दावा करती है कि दसों की 10 विधानसभा सीटों के उपचुनाव में जीत हासिल करेंगे, तो क्या ऐसे में अगर दलित वोट बैंक इतना अहमियत रखता है, पासी बिरादरी इतनी महत्वपूर्ण भूमिका उत्तर प्रदेश में निभाती है, तो क्या ऐसे में Chirag Paswan कोई और फैसला भी ले सकते हैं? क्योंकि ये फैसला अचानक ही Chirag Paswan लेते हुए नजर आए हैं और झारखंड के बाद सीधा उत्तर प्रदेश पहुंच जाते हैं। माही मेरे साथ मौजूद है, जानने की कोशिश करेंगे। माही, इस पूरे मुद्दे को लेकर आपको क्या लगता है कि एक तरफ मायावती, दूसरी तरफ चंद्रशेखर आजाद, एंट्री हो जाती है Chirag Paswan की, क्या वोट काटते हुए नजर आएंगे या फिर कोई समर्थन यहां पर देने की कोशिश की जा सकती है?
जी बिल्कुल, देखिए Chirag Paswan अगर उत्तर प्रदेश की राजनीति में एंट्री कर रहे हैं और बिहार के बाद, तो कहीं ना कहीं वो अपनी पार्टी का राष्ट्रीयकरण करना चाहते हैं और जिसकी वजह से वो शिरकत कर रहे हैं। लेकिन वहीं आपने चंद्रशेखर आज़ाद और मायावती का जिक्र किया, मायावती भी कहीं ना कहीं दलित वोट बैंक को साधने के लिए आपने देखा भारत बंद पर और जिस तरीके से आरक्षण जातीय जनगणना को लेकर अब खुलकर बोलती हुई नजर आ रही हैं और अभी परथला ने परथला में उन्होंने रैली भी की, जनता को कहीं ना कहीं अपनी तरफ आकर्षित करने की कोशिश कर रही है और चंद्रशेखर आज़ाद रावण भी पीछे नहीं है। ऐसे में महत्वपूर्ण भूमिका में स्वामी प्रसाद मौर्य और पल्लवी पटेल, ओवैसी भी कहीं ना कहीं अहम भूमिका में नजर आते हैं। ओवैसी के साथ चंद्रशेखर आज़ाद का गठबंधन हो चुका है। तो आप देखेंगे 20 से 22 परसेंट जो दलित वोट बैंक है कहीं ना कहीं साधने का प्रयास तो किया जा रहा है, लेकिन जो 14 से 15 परसेंट वोट बैंक है मुस्लिम का, वो भी अपनी तरफ खींचने के लिए चंद्रशेखर आज़ाद पूरी जुगत में है। ऐसे में Chirag Paswan की एंट्री कहीं ना कहीं उन दलित वोटर्स को कहीं ना कहीं एक बार स्टैब्लिश करने में मुझे लगता है कि थोड़ा टाइम लगेगा Chirag Paswan को, क्योंकि वोट बैंक अभी उनके पास नहीं है। हो सकता है कि इस बार के उपचुनाव में वो एक जमीन तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं जिससे 2027 के विधानसभा चुनाव में वो पूरे दमखम के साथ अपना परचम लहरा सकें।
भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले Chirag Paswan अपनी पार्टी को मजबूत करना चाहते हैं। मजबूत ना सिर्फ बिहार में, ना सिर्फ झारखंड में, बल्कि उत्तर प्रदेश में भी पूरी कोशिशें जारी हैं। अब देखना होगा कि क्या वाकई Chirag Paswan उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलों को बढ़ा देते हैं, क्या Chirag Paswan की वजह से उपचुनावों में भारतीय जनता पार्टी पिछड़ती हुई नजर आएगी या फिर नहीं। इस पूरे मुद्दे को लेकर अब आपकी राय क्या है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।